नमस्कार दोस्त मैं मनीज फर्मा आप सभी को स्वागते हमारे चैनल पर भाई आज की इस मीटिंग की बात आप सभी जानने के लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे हो और आज की ये अपडेट क्या है मैं दोस्त आज की इस विडियों में बात करने वाला हूं सबसे पहले करना एंड क्लास 12 के जो स्वेंट से सीवेंट के उन बच्चों की एक्जाम के रिगार्डिंग जो बात होई दोस्त भारत के और भी ऑपन स्कूलिंग जो ऑपन बोर्स के उनका क्या होगा सबसे पहले दोस्त में आपको यह बताना चाहता हूं कि निसंग पोक्रियाल जी न इतने वे दोस्तों स्टेट के जो सिक्ष्छ सचीव है उन सबसे यह कह दियेगा कि एक ऐसा फॉर्मूला निकाला जाए ताकि जो एक्जाइक्टी समय मोहल चल रहा है उसो खतम किया जाए और पूरे मिटिंग के दुरान दोस्तों निसंग पोक्रियाल जी ने सिर्फ इसके ॥ि वोगण तो अन्दर निउज एडिकेशन ने क्षी दे ना दोस्तों य क्योंड़े समय का मिटिंग होईılar और आप सबको सपोर्टा उब्रjutर ऑट ने इस चाले है इस यहा पर में और आपको बताना चाहता हूं कि इस मीटिंग के अंडर क्या बात निकल कराई देखो एजुकेशन मिनिस्टर का ओडर ही पूरे भारत में चलता है साइसी वेसी बोर्ड या चाहिए कोई सी भी बोर्ड है यहाँ पे है ना जो भी गवर्मेंट बोर्ड से इसके में और इस समय दोस्त जब क्लास 12 के बच्चे उजाम कैंसल किया गया लेकिन एनस वाले बच करना होता है तो इनके एक्जाम के लिए भी कैंसल करके इनको पर्मोट करने की बात भी रखी गई दोस्त मैंने अपने तरफ से आफ सबी के बिहाब पर जो डिबांड रखी है वो दोस्तों क्लास 10 और 12 के बच्चों को विदाउट एक्जामनेशन गुड्स मार्स के साथ ग मेरे दिल में बहुत तकलीफ होगी मैंने चलो इस पर हस्ते हस्ते रिस्वांस किया पहली बात दोस्ते यह जो ओन डिमांड के सुरेंटे दोस्त इनका भी कुछ आता पता नहीं है इनका भी कुछ किया जाए जैसे पब्लिक जामस के बच्चे को परमोट करने की बात हो बैस को बहुत खुसी के साथ यह बात बताना चाहता हूं दोस्त कि अब मुद्ध बहुत जादा यह हो चुका है क्योंकि आपको पता है दोस्त कि मुंबई हाई कोट के अंदर जो प्रिटीशन धायर किया उसका दोस्तों जिक्र किया गया इस मीटिंग के अंदर और मैडम जी न पर उनको दोस्तों इंटरनल एसेस्मेंट में पास कर दिया गया यानि की एजाम कैंचलर करके रहें जो कि लास 12 के सुरेंटे जोस्त आगे असेस्मेंट में आगे फ्युचर में कोई दिक्कत नहीं हो इस पेच आटक गया है सीवस्य वालों का यहीं मुदब मैं ने उठाय लेकिन जो class 10th और 12th NS Board के student है दोस्त उनका सिर्फ और सिर्फ TMA में ही summit हुआ है 10th और 12th में किसी भी बच्चों का भी तख practical summit नहीं हुआ है तो जो आपका assessment का scheme होगा यानि किस तरीके से आपको marks दिये जाएंगे इसलिए दोस्तों सिर्फ TMA के बेस पे आपको उस तरीके से marks नहीं मिल पाएंगे और फिर जाकर वही दिक्कात आएगे जो last year थी इसलिए दोस्तों अब किस तरीके से आपको marks मिला जाए किस तरीके से marks दिया जाए अगर promote किया जाए तो क्योंकि दोस्त promote करने का मकसद सिर्फ यह है कि आपको घर पे रहकर next year की preparation start कर दिया जाए और आपको without चामेश परबोट करते जाए यही इसका मतलब है लेकिन इस समय आपको practicals नहीं हुए है दोस्त पैक्टिकल ना होना एक बहुत बड़ी बज़ा बन चुकी है आज किस meeting के अंदर क्योंकि internal assessment में किस बेस पे हम marks देंगे जो दिक्कत आ रही है दोस्त पैक्टिकल और दोनों हो चुके थे और इसलिए exams को पर्मोट यानि कि cancer करके पर्मोट किया गया बच्चों का और एक internal assessment भी अच्छे खासा बने गया था लेकिन इस बार बहुत दिक्कत आ सकती है लेकिन दोस्त आपको ये बात पता होना चाहिए कि Mumbai High Court ने जैसे CVC Board को कहा है कि बुद्वार यानि कि पर्सो जो final decision देने वाले हैं वो सेम दोस्तों इसी तरीके से एनिवेस बोड भी इस बात पर जिक्र कर रहा है कि आगे क्या करना है और इसके विहाद पर जो फैसला होगा वो आप सबके इंटर्स्ट में होगा खुशी के बाद दस्तों यह है कि सर्यों सरमाजने बिल्कुल साफ लहजों में यह कह दिया है कि एनिवेस बोड का एक भी students इस बार anxiety के कारें से परिसान नहीं होगा tension मतलेना हम आप सभी के इंटर्स्ट में जो भी आप अच्छा होगा फैसला हम वही लेंगे और दोस्तों 20 तारिक को एनिवेस बोड का अब फैसला ले लिया जाएगा ऐसा नहीं कि फैसला आज नहीं हुआ आज भी दोस्तों पूरी बात पहुँच चुकी थी सब जगा लेकिन अगर promote करते हैं तो ये practicals नहीं हुए इसका बहुत बड़ा दोस्तों लफड़ा यहां आके लोग डुक गया मैरे दोस्त यहां पर ख्वाइस अब तो यही है कि एक भी बच्चा इस वार फेल ना हूँ और भगवान करें इस वार एक भी बच्चे के घर में कोई problem ना हो और खुशी-खुशी सब हम ये दुन्या दोस्त आप सब जिन्दी काट काई रहे थे ना यह दुख के पल भी कट जाएंगे और आगे हम निकल जाएंगे खेर दोस्त इतने मैं कहाना चाहता हूं कि आप सब क्यूटर के दोस्तों बहुत सपोर्ट कर रहे हो हमारी मुहीम चलते रहनी चाहिए सब्सक्राइब दोस्तों एक इक इकवल बोर्ड है इसलिए लेकिन अनुस पूर्ड को दोस्तों सरे किसे इग्नोर किया जाता है यह मुझे थोड़ा सा बुरा रखता है इस समय लेकर आपको टेंसर नहीं लेना जोस्तों मुद्दा सिर्फ यह है कि कि लास तैंथ और त्व रही तो एक्जाम्स करवाना इंपोसिवल है क्योंकि इसमें सी बच्चों कहीं नहीं उन टीचर को भी खत्रा है जो एक्जाम्स होल में जाएंगे ऐसी हालातों को देखते हुए पैरेंट्स में एक्जाइटी होगा जिसके विए से एक्जाम्स कैंसल करना एक अच्छा जाद हुए कैंसल होने के चांस बहुत यादा है इक अभी कुछ ऐसे एक्स पर्ट संफ reflection नहीं त्वाला बच्चों कर मोट में आघर एड्मिशन में ये तमाम दिखते हैं दोस्त ऐसे बाते जब ठीक लगती है जब situation ठीक हो इस situation में हम सभी लोग चाहते हैं कि exams ना देना ही बहतर है क्योंकि बाहर जाने से ये covid का जो है ये peak थोड़ा बढ़ सकता हो अभी भी आप देखिए रहोगा आहलात क्या है इस समय दोस्तो हमें तो बैशन कंट्री से सीखना साइए यार अमेरिका वेटरन फ्रांस रसी या चाइना तक देख लोगा है इग्जाम्स कैंसल बच्छों परमोड कर दिया गया है इदर इंडेनेसिया मेलिसिया सिंगावूरी फिलिपिन्स थाइलेंड जर्मनी इस्पेन पुर्तगाल देख लो निदरलेंड को देख लो बच्चों को परमोड को देख लो पूरी दुनिया के अंदर एजूकेशन ब तो हम ऐसा फैसला क्यों नहीं ले सकते हैं और सीवेसी बोड पर ही सब क्यों ऐसे सोच रहें कि अन्यूस बोड वही करेगी जो सीवेसी बोड करेगी मुझे दोस्तों इस समय यह लगता है कि जल्चे जल्द फैसला एन्यूस बोड को भी लेना चाहिए और इस इंटरस्ट म जो हमारी डिमांड है यह आगे तक पहुंचे और अब जो दोस्त बुदवार को दोस्त यानि की वैनेश डे को फैसला आने वाला है फैसला आने वाला है और उनको यह बताना पड़ेगा कि वो परमोड कर रही है या कैंसल कर रही है किस रिके से क्या करना चाहती जल्द से बताएगी इसलिए दोस्त बुंबई हाई कोड की इस फैसले से इन उस पे बड़ा इंपक्ट पढ़ने वाला है लैटर दोस्तों मैंने लिग दिया है पीमो को आप सभी के ब्यागते मैं दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत अवारी हूं और आप सबके सपोर्ट चाहता हमेशा के लिए जैसा दोस्तों आपने हमेशा बरकरार रखा हैं इस बार दोस्तों अपना सपोर्ट ऐसी बरकरार रखना यह भाई आपका लिए लड़ता रहेगा इस बार एक भी बच्चा बीना किसी भी बज़े से इस एन्विस बोट के अंदर परिसान नहीं होगा उसकी बिद गाइडिंग गाइडिंग नहीं मिलती बच्चा पनी कहाल कुछ मिस गाइडिंग फजाता है क्यार दोस्तों इन सबसे बचाना बेरनेस फिलाना है इस बीडियो सब जगह सेर करना चाहे पर नहीं हो तो है इसका एक मात्र तुस्तों यूट्यूब चैनल है जो आप सबस्क्राइब करके ब Soroo ने हो थो दोस्तों को यह बताना ताकि सब को इसके बारी बता करें की को शुटर पर घृट करतीओ दोस्तों थेite यार है क्योंकि हम घर में बाहर जा नहीं सकते हैं ठीक है चल दोस्तों मिलीगा नेक्स वीडियो के अंदर अब में फाइल डिसेंज दोस्तों 20 तारिकों ही आएगा इससे पहले दोस्त अब प्रैक्टिकल्स का जो पेश फसा हुआ है यहां पर इसके उपर बात चल रही है क्य क्या फैसला होता है क्या डिसेजन होता है दोस्त अभी मैं अपने तरफ से पूरी हां पर आगे आपके बात रखने वाला हूँ दोस्त आपकी क्या राय है इस टोपिक पे प्रैक्टिकल्स नहीं हुए है तो क्या परमोट नहीं किया जाए आपके क्या राय है दोस्त या प् आई हो सकती है मुझे कमेंट बोक्स में बताना ताकि आगे मैं आपके विहाब के मैडम से बात कर सकूँ बिल्गों दस्तों नेक्स वीडियो के अंदर जय हिंद जय बाई